लाज्ट प्लास में चेंटर आफ मास स्टार्ट किया था याद है आप पॉइंट मास के सेंटर आफ मास का फॉर्मूला देखा था आप उसके बाद अगर दिस्टिबूटेड मास सिस्टम हो तो इंटीग्रेशन का यूज करते हैं ऐसा बताया था ऐसे उसमें एक यूनिफॉर्म राद का सेंटर आफ मास उसके में यह बताया था यह स्टर नॉनु उनिफॉर्म का कैसे है इस्ट इंग्जाम्पल बताया था याद है याद है क्या फॉर्मूला आया था टू आर बाई पाई तू आर बाई पाई वेरी गुल तो लोकेशन और सेंटर अवास मास्ट और यूनी फॉर्म सेमी सर्कुलर डिश्क कुस्य मैं रिंग किया था को सेमी सर्कुलर इंग खाना आँ सेर्ट अब सेमी सर्कुलर डेट ठीक है थो से अब माझ काया खाना आप खाना आप बस्क है अब गूद माझ का खाना आप देख सेमी आप कालना आपित कया आप ऊवाद कर दोंक बार्चा और दोंक बूला है कि अगर देखोगे तो ये बहुत सारे सेमी सर्कुलर रिंग से मिल कर बना हुआ लगता है मेरे कहने का मतलब यह है यह मां लो एक सेमी सर्कुलर डेस्ट है तो सेमी सर्कुलर डेस्ट है मतलब इस केस्ट में मांस्क्रूआउट रिया होगा है ना होगा इसा तो यह अगर मैं देखो तो यह इस तरह के सेमी सर्कुलर डेस्ट से मिल के बना हुआ लग रहा है मतलब अगर मैं अगर एक स्ट्रेडियस का और दी एक स्ट्रेडियस का एक सेमी सर्कुलर रिंग ले लो और इस सेमी सर्कुलर रिंग के टेंटर रास्मास्क का फॉर्मूला मालूम है मुझे आज तो ऐसा ऐसा सेमी सर्कुलर रिंग रेडियस जीरो से आर्ट तक कर देंगे इंटिकेट तो हमारा काम चलेगा कि अगर कि अगर कि अगर कि बोलो कि एक बार पिर से लग रहा है कि मैंने का इक जीरो रेडियस का सेमी सर्कुलर रिंग और मालूम पिछली कुलास्ट में था उसका प्रमूला लगा दो यृसको इन्टिग्रेट कर दो जीरो से आ चैज़ा आपका काम चले पूरी रिंग के लिए नहीं लगा सकते फर्मिला एक बार कोशिश करो फिर देखते हैं झाल thriller विर विर देखते हैं झाल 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 तुट त्सक्राइब तूट स्क्राइब स्कव्यर पाए अगर तूट अगर अगर यहाँ पर तो तो इस तो इस हैं कि यह स्टेट्मेंट अगर समझ में आ गया तो मेरा काम हो गया इस इस मास पर यूनिट एडिया कि फर्स्ट वाला लाइन समझ आया कि नहीं नहीं से नहीं से कि इसका मास अगर एम है तो मास पर यूनिट एडिया तूरम अपॉन पाई आज स्क्वाइर होगा यह बात समझाए कि नहीं लेफ्ट साइड में लिखा है और और एक पर समझाए तो एम क्यों आएगा तो होगा ना यहां हां समझाए तो लेफ्ट साइड वाला समझ गया पका अब और राइट साइड वाला यह जो रेट कलर का इस त्रिप में जो रेट कलर का इरिया है वही एरिया को सिग्मा से मां सिप्लाई करना है मास के लिए हां से यहां तक समझ आया है हां से मतलब वह एडिया मिल जाए तो हमारा काम चलेगा हां से चलेगा यह तो वह रेट कलर के स्क्रिप को खोल दो तो उसका लेंप कितना होगा परिमिटर का आधा यह पाई एक्स हां से बोलो इसको खोल दोगे यह जो रेड कलर का से जड़ेड पोर्शन है इस जड़ेड पोर्शन को अगर खोल दोगे तो यह एक रेक्टैंगल बनेगा हां सर बनेगा हां सर बनेगा इस रेक्टैंगल का लेंप पाई एक्स होगा इसका विट दी एक्स होगा इसका ए्रिया पाई एक्स दी एक्स हो गया इसको चिग्मा से मल्टिप्लाइ कर देंगे तो डी एम हो गया इसका इसका देंटर आप मास् क्लास क्लास में लिका लगा तू और बाइपाइ तू आर बाइपाइ तो यह जाएगा तू एक्ट बाइपाइ पाइपाइ तो जो सेंटर आफ मास का पोजिशन होगा हुआर प्रोण सेंटर हैं ऑंक डाइपाइ तू आफ मात दो हुआ टू एक्ट एक्ट सबीचित सेंटर हुआ धिविच्ट वॉड़र सेंटर हुआ अग्हा आट अग्ट वैज ऑू हर अपाइपाइपाइपाइ यह सिर इन्यूडर द्यू अच्छिमकर शे पाइपाइपाइ πई x d x into 2 x upon π divided by m ऐसा होगा आसा होगा सिग्मा है हमारा 2 m upon πई r square multiplied by m फिर 2 बाहर integral x square d x 0 to r ये m गया तो हो गया 4 upon π आई r square और ये integration हो गया r cube by 3 तो ये आगया 4 r by 3 pi तो ये आपको याद भी रखना है अज़र फॉर्मूला और इसको कैसे निकालना है ये भी समझना है इसकी गैरेंटी नहीं है अज़र ये जो सेंटर आफ मास्ट है वो य अक्सिस के अलांग आएगा ना हाँ वहीं आएगा ना अज़र फिगर है ना तर सिम्मेट्रिकल फिगर है ना इसके लिए ज़र फिगर है ये अज़र फिगर है ये य ये आकसिस के लॉंग है या था रिंक अभी सब्सक्राइटी पर लाइटार है ना वाम शेंट्व ठीक है कर दो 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 झाल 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 हो गया तो यह जैसे डेरिवेशन किया है इसकी डेरिवेशन के बेसिस पर आए इसकी डेरिवेशन करो वैसे यह स्य व्रमा में क्योंड नंबर 11 कि अगरे देरिवेशन समझ आया है तो यह प्रमूला समझ आया है तो नहीं होगा है लिख्राइब खुर्चिए और यह समय इसकी ज़ें झाल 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 बोलो कोछ आया अंसर और 4 और 2 क्यूब बाई 3 पाय और 1 स्वेरा है देखो इदर जैसे पहले की अथा ठीक वेते ही यहां से एक रिजिस्टेंस पर अगर हम एक डी एक्स वेर्ट का सेमी सर्कुलर रिंग ले लेते हैं तो जैसा पहले की अथा ठीक वेते ही डी एम सिग्मा इंटू पाई एक्स डी एक्स हाई अना हाँ सेर्ड सिग्मा इस एम अपाउन पाई आर्टू स्क्वेर्ट माइनस आरवन स्क्वेर्ट अपाउन तू ऐसा होगा इंटू पाई एक्स डी एक्स बोलो जो सर्वा अरटू मैने सारवन वरन नहीं समझा को अलगा के यह दियम हो गया डियम का सिंटर अप्समास कहां पर होगा कि इस दियम का सेंटर आफ मास कहां पर होगा कि सेमी सर्कुलर रिंग का सेंटर आफ मास का लोकेशन क्या होता है इसमें लिमिट आफ इंटिग्रेशन होगा आरवन से आरटो तक तो यह हो गया तू एम अपॉन आरटो स्क्वेशन माइनस आरवन स्क्वेशन इंटो 2 by 5 इंटो X square DX from R1 to R2 divided by M ऐसा होगा अच्छोर तो यह हो गया 4 upon 5 R2 square minus R1 square और इधर हो गया, x cube by 3, that is r2 cube minus r1 cube divided by 3, ऐसा हो गया? बोलो? राजर, जोसर, 4 upon 3, 5, a square minus b square, a minus b into a plus b, लिख सकते हैं अचा? बोलो? राजर, राजर, minus b cube, a minus b into a square plus a b plus b square, अचा लिख सकते हैं? राजर, ये cancel हो गया, तो finally answer is, 4 upon 3 pi, r1 plus r2, और उपर r1 square plus r1 r2 plus r2 square, ये आपका answer होगा, आया समझ में, किसी के पास book हो, तो चेक कर लेना, question number 11 हो गया, आया समझ में कि नहीं, अचा पक्र में, इसका एक second method भी बताऊंगा बिना integration वाला, बट वो एक lecture के बाद साइड, और राजर, झाल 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 तो गया आगे बनूंब यह एक मिनिट यह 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 झाल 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 हो गया? हाँ सर हो गया हाँ सर बढ़ते हैं हाँ सर बढ़ते हैं झाल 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 हेमिया स्पेरिकल चल्ट हेमिया स्पेरिकल चल्ट का मतलब है कर दारे लिए ए्नुत का यस्पेरिकल है मतलब अंदर में खाली है कि अंदर में खाली है मतलब इस केस में मांक केबल और केबल इसके सरसेश पर है तो यह माल लो ओ समझने के लिए यह एक्स यह वाई एक्स इसके मुझे सेंटर आप इस सिस्टम का सेंटर आप मार्च निकाल सकते हो हिंट देता हूं मैं यहां से आप क्या किये यहां से थीटा एंगल पर अगर चोटा सा डीठीटा सेग्मेंट लेंगे तो यह एक ऐसा रिंग बनेगा यह सर्फेस पर होगा यह दिन होगा और यह इस रिंग का विट्ट हो जाएगा आट डीठीटा तो इसका जो भी सेंटर होगा वो तो यहां पर होगा ना यहीं सेंटर आप मार्च होगा अगर एक एलिमेंटरी रिंग हम बना लेते हैं विजुलाइज कर लेते हैं और इसका रिंग कम्प्लीट है तो सेंटर आफ मास इसके जोमेट्रिकल सेंटर पर होगा तो इसी को मुझे सब्सक्राइब करना है मेरा काम हो जाएगा को सब्सक्राइब कर सकते हैं को सब्सक्राइब झालब कर दो झाल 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 हुआ कुछ? नहीं, शाहर. नहीं. मास्ट पर उनिट एया, इसको मैं क्या लिखूंगा, एम अपान? जल्दी, एस्फेर का सरफे सेरिया कितना होता है? ओ भाईजाव, एस्फेर का सरफे सेरिया कितना होता है? एस्फेर का सरफे सेरिया कितना होता है? जल्दी, एस्फेर का सरफे सेरिया कितना होता है? क्या पड़ोगे बाई तुम लोगे? पॉर पाई आर स्कुरे, तो आदेश्फेर का सरफे सेरिया तू पाई आर स्कुरे? आज़ाए तो यह जो रिंग है उसका मास्ट क्या होगा? तो इस रिंग का रेडियस यह होगा? यह अगर कैपिटल आर है तो यह रेडियस स्मॉल आर एज कैपिटल आर कॉस्ट थेता होगा? और यह हाइट कैपिटल आर साइम थेता होगे तो यह डी एम मेरा हो जाएगा तू पाई स्मॉल आर इंटू आर डी थेता यह एरिया होगया मल्टिप्लाइड बाइ सर्फेस एरिया मास्ट पर उनिट एरिया सिग्मा? तो यह डी एम हो गया तू पाई सिग्मा स्मॉल आर इस कैपिटल आर कॉस्ट थेता तो आर स्क्वेर कॉस्ट थेता डी थेता यह डी एम हो गया? आशागे तो इस संटर आफ मास का पॉजिश्ट क्या होगा? इंटिग्रल डी एम और इसका संटर आफ मास होगा आर डी थेता पर? इंतो आप्साइट थिटा जिए ए टोटल मास एम लिमित फिंटेगेट जिरो तो 90 डिए आँछे कोजिकर नैएछे नहीं तो दो पाइग जिएमा आइड़ कुब इंटेगरल कॉस्ट थीटा साइन थीटा दी थीटा अपॉन एम जीरो तू नैंटी डिगरी ऐसा कुछ यह स्पाइज सिग्मा आर क्यूब अपॉन एम इस टू को अंदर ले जाओगे तो साइन तू थीटा हो जाएगा आज है यह सर तो यह हो गया पाई बाई एम और सिग्मा है एम अपॉन तू पाई आर स्क्वेर और यहां पर है आर क्यूब और ताइन तू थीटा कर इंटीगरेशन क्या होगा माइनस कॉस्ट तू थीटा बाई टू जीरो से नैंटी डिगरी हो गया अचा है यह क्या आएगा आर बाई टू थीटा को नैंटी डिगरी पुट करोगे तो कॉस्ट वन नेटी माइनस वन माइनस माइनस प्लस वन बाई टू फिर प्लस वन बाई टू तो यह वन होगा यह आर बाई टू होगा इसको एदर फॉर्मूला याद रख सकते हो कि हॉलो एमियर का सेंटर आफ मास आर बाई टू पर होता है हां सब्सक्राइब कॉपी कर दीजिए इसको झाल झाल सब्सक्ष्ट झाल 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 हो गया? आई से अब यहीं एक्जेल हेमियस्पेरिकल सिल्की जगर सॉलिड हेमियस्पेर रहे तो सॉल्ब कर पाएंगे जो इसमें इलिमेंटरी रिंग बना है वो रिंग की जगह डिस्क होगा हाँ सर और यहां पर मास जो एरिया में दिस्टिब्यूटेड है उसकी जगह वॉल्म होगा हाँ सर सॉलिड है तो इलिमेंटरी पार्ट जो उसमें डिस्क बना था उसकी जगह रिंग बना था उसकी जगह डिस्क होगा हाँ से अच्छा हॉल्म में मास सर से के रियार पर था सॉलिडेश्टेर में मार्क थूआउट वॉल्म होगा हाँ सर कि इतने कई फर्क है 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 ना तो कोशिश करो कुछ इसलिए पहले कहता हूं क्योंकि केबल फॉर्मूला सीखने से नहीं होगा सेमी तर्कुलर डिस्क वाले का तो आर्वन आर्टू बाला क्वेश्टिन नहीं कर पाते ना अगर यह तो इसमें मार्क थूआउट दवाल्यूम होगा है ना आप क्या कीजिए सपोज यह एक डिस्क ले लिया किसी हाइट पर तो यह जो डिस्क हो गया इस डिस्क का जो भी मास होगा उसका सेंटर आप मास तो यहां पर होगा तो यहां से एक डिस्टेंस पर दी एक ठिकनेस का एक डिस्क ले लो इस डिस्क का मास निकाल लो और मास मिल गया तो सेंटर रास मास एक पर है इसको इंटेगेट कर देना है जीरो से आर तक यहां से एक डिस्क का जो यहां झाल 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 हुआ कुछ त्राइक किया है कोई बात है करने के लिए मेरा परपस यह नहीं है क्योंकि इसमें मार्क पर उनिट वॉल्यूम कितना होगा पूरे स्वेयर का वॉल्यूम पूर बाई थी पाई यार क्यों होता है यह पूरे धिस्क का मांक इतना हो जाएगा पाई एस्मॉल आर स्कुरेर इंटू थिकनेस डी एक्स इन्टू डेंसिटी रो ऐसा होगा पाई बताओ डिस्का सर्फेस अरिया पाई आरे स्कुरेर थिकनेस दी एक्स तो सर्फेस अरिया थिकनेस वाल्यूम हुआ पाई यह जो स्मॉल आर स्कुरेर इस पाईसा गुराक सिर्फोर तो यहां से दिख रहा है SMALL ARI स्कुरे इज कैपिल आर स्कुरे माइन से क्सक्ट्ट दिन्टीृ 1 एम अपंट एम पाई आज यू होगा होगा आज रोगा को गया अपको का नहीं करता में सेंटर आज मास का लोक्रेशन क्या होगा दी M into X ka integral from 0 to R divided by total mass M होगा? 3 pi M upon 2 pi R cube into M फिर यहाँ आएगा integration में आजाएगा R square minus X square into X into DX from 0 to R. ऐसा होगा? M pi M गया 3 upon 2 R cube. अब यहाँ पर देखो. यह देखोगे integral R square X DX 0 to R minus integral x cube DX 0 to R ऐसा होगा? आचा होगा. आचा होगा. आशा होगा. आशा होगा. आशा होगा. तो यह आपका हो गया 3 upon 2 r cube x का x square by 2 तो दोनों मिला के r square by sorry r 4 by 2 हो गया और ये r 4 by 4 हो गया चमकाया कुछ तो 3 by 2 r cube इन तू अब बच गया r 4 by 4 तो ये आ गया cd r by 8 ये हमारा अंसर हो गया आया समझ में कापी कर लीगे कापी कर लीगे कापी कर दो एहाएख हो दो गया झाल ये कर दो हो भीगे कापी कर दो तो ये अंसरह गया झाल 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 साइज जो आप मिकालना मुझे लगता है आप से हो जाना कि यह जैसे एक और देखो कि लोकेशन और कि टेंटर आफ मार्श ऑपर कि तॉलिड गूर्ड कि मतलब कुछ ऐसा है सॉलिड हॉलो सबका निकाल सकते हैं मामने मामने सॉलिड का मतलब है कि इसमें मार्श वाल्यूम है तो सपोज इसमें मार्श वाल्यूम है आपको इसका रेडियस आर है देश रेडियस आर है है और इसकी हाइट एक है इसको मालों के वर्टेक्स पे हैं और यह इसका बेस्ट कॉमन से देखो यह ऐसा लग रहा है कि बड़े डिस्क के ऊपर छोटा दिस्क के ऊपर उससे छोटा दिस्क करते जाएंगे तो यह जाएगा शरू हो जाएगा तो आप लोगों को आसानी होगी अगर आप पॉइंट इस निकालने को तो यहां ओसे भी निकाल सकते हो बट्कुलेस्ट आसान हो जाएगा अगर पॉइंट एस से निकालो लोकेशन कहीं से बताए क्या फर्क परता है कि समझ रहे हो पर क्या कह रहा हूं तो पॉइंट एक और इस लेकर इसके सेंटर आफ नास का लोकेशन निकालने कोशिश कीजिए इस तिक है इस पहले कैसे था ठीक वैसे कोन के वाल्विम का पावूला मालूम है इसमें तो मैं आधा कर देता हूं उपर से एक जिस्ट से उस पर चलो आधा मैं कर देता हूं यहां पर एक दिस्ट में लो ठीक है सुन रहा है भाई आज से सुन रहे है और इसका सिट्मिल भी एक है इसको जीरो से इस सब्सक्राइट कर देंगे मास के साथ मुल्टिप्लाइट करके दो साथ हमारा काम बन जाना है पर जीरो से एक्स में करेंगे ना कि एच में आज से प्सक्राइब करेंगे खर जी एक्समिल भी एक है नहीं है झाल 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 हुआ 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 है बस आखिर मां के थोड़ा कॉंप्लिकेटेड हो गया सब्सक्राइब इसमें देंसिटी मांस पर यूनिट वाल्यूम क्या होगा हुआ हुआ है हुआ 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 है आखिर एक बिद्सका रेडियाश कुछ होगा मांनो इसमॉल आर्याइश थो इसका मांस होगा बी एम इस पाई स्मॉल र स्केरे बना कि दो डी, एक्स लॉालिउम उतू एम अपॉन पाई कैपितल र स्केरल एक्स क्पाई हॉगएuleण हो गया ऐसा? अब देखो, यह जो बद बाला ट्रयांगल दिख रहा है आपको और यह जो छोटा वाला ट्राइंगल दिख रहा है आपको जो जो सिमिलर है तो हम लिख सकते हैं X upon small r is equal to H upon capital R इसा है small r मिलेगा इसको यहां substitute कर देंगे तो यह हो गया 5 capital R square नहीं गलत की है मैंने और इसको नहीं सही है नहीं सही है 5 capital R square into H square upon small h square ऐसा होगा into 3m upon pi capital R square into H ऐसा कुछ होगा आँ सही होगा आँ सही होगा तो यह होगा 3m upon h cube into x square dx यह हमारा dm हुआ? आँ सहुआ आँ सही होगा तो point A से center of mass का जो position होगा आँ सहुआ होगा boynt A से वो जाया integral dm is to x from x is equal to 0 to x divided by total mass m यह से तो 3M upon X cube into M integral X cube dx from 0 to X M M गया so 3 upon X cube into X 4 by 4 ऐसा होगा आशा हो जाएगा 3H by 4 तो वर्टेक्स से 3H by 4 distance पर आपका solid goal का center of mass होगा आशार में आशार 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 वर्टेक्स से 3H by 4 सरोगा clear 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 क्या शेर वर्टेक्स वर्टेक्स आशार clear clear क्या अि झाल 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 आर रस व क्यान ओ कर दो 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 औरे शो बात्यों जShow довольно अग्वश्क्त गया हैap व कार माल यह नह दो फो मन ग। खो दो दो uncondemli ऑगा जे गह र॒बात्यश्च है व क्ताटो सुझ छो हूद्ब। झाल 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 है इसी तरह अगर ये वे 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 याद रहे तो मोर्दान सब्सक्राइब फिर भी अगर पूछे भी तो कर सकते हैं और एक विजुलाइशन डेवलप होना चाहिए कि कैसा भी सेप रहेगा तो उसका इलिमेंटरी क्या लेना है इतना भी हो गया तो काम चलेगा होमवर्क दिया है मैंने स्व और माते कभी आपको इस चैप्टर में अभी तर नहीं सर्थ तो होमवर्क में स्थी विशे फ्टिव से क्वेश्टन नंबर वन तू एलेवन इए यह कैसा यह आप कर निए ठीक है भाव से चलो आज के देखना है अफलिख जगे मिझें तो हम पर यह आपए तो